Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे अंतरिम बजट 2024-25 और सामाजिक न्याय के बारे में उसमें क्या कहा गया है उसके बारे में। मुख्य रूप से हम बात करेंगे कि अंतरिम बजट 2024 में मुख्य बातें क्या-क्या हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक फरवरी को मौजूदा मोदी सरकार का आखिरी बजट पेश किया। उन्होंने अट्ठावन मिनट भाषण दिया। यह अंतरिम बजट है क्योंकि अप्रैल-मई में आम चुनाव होने हैं। नई सरकार बनने के बाद पूर्ण बहुमत जुलाई में पेश होने की उम्मीद भी है। वित्त मंत्री सीतारमण के कार्यकाल का यह छठा बजट है। वित्त मंत्री ने इस दौरान कहा कि हमने अंतरिम बजट की परंपरा को जारी रखा है। यही वजह है कि सरकार ने किसी तरह की घोषणाएं करने से परहेज किया है। हालांकि अंतरिम बजट में चार सेक्टर्स पर फोकस किया गया है। ये है गरीब, महिलाएं, युवा और अन्नदाता यानी कि किसान। आमतौर पर चुनाव से पहले अंतरिम बजट ही पेश होता है। अंतरिम बजट दो स्थितियों में पेश होता है। एक, या तो सरकार के पास पूर्ण या आम बजट पेश करने का समय नहीं हो, या फिर तुरंत लोकसभा चुनाव होने वाला हो। इस बार का बजट अंतरिम बजट इसलिए है क्योंकि सरकार को कुछ महीने बाद चुनाव में जाना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि आम लोगों से जुड़ी दो मुख्य बातें कौन सी हैं जो इस बजट में हैं। पहला है इनकम टैक्स स्लैब के बारे में। सरकार ने आम आदमी को इस बार इनकम टैक्स में कोई राहत नहीं दी है। टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं हुआ है। इसके अतिरिक्त कुछ भी सस्ता या महंगा नहीं हुआ है। इस बार बजट में कुछ भी सस्ता या महंगा नहीं हुआ है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि 2017 में लागू किए गए जीएसटी के बाद से बजट में केवल कस्टम ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी को बढ़ाया या घटाया जाता है, जिसका असर गिनी चुनी चीज़ों पर ही पड़ता है। अब हम बात करेंगे सामाजिक न्याय के बारे में, यानी कि चार प्रमुख वर्गों के बारे में, गरीब, महिलाएं, युवा एवं अन्नदाता यानी कि किसानों के बारे में, इनको ऊपर उठाने पर प्रधानमंत्री का जो फोकस है उसके बारे में। सबसे पहले देखते हैं गरीब कल्याण देश के कल्याण, इसके बारे में बजट में क्या कहा गया है। पिछले 10 वर्षों के दौरान सरकार ने 25 करोड़ लोगों को बहुआयामी गरीबी से बाहर आने में मदद की है। पीएम धनजन खातों के उपयोग से बैंक खातों में 34 लाख करोड़ रुपए का प्रत्यक्ष हस्तांतरण हुआ है। इससे सरकार को 2.7 लाख करोड़ रुपए की बचत हुई है। पीएम स्वनिधि के तहत 78 लाख फेरी वालों को ऋण सहायता मिली है। 2.3 लाख फेरी वालों को तीसरी बार ऋण प्राप्त हुआ है। पीएम जनधन योजना के जरिए विशेष तौर पर कमजोर आदिवासी समूहों यानी कि पीवीटीजी के विकास पर जोर दिया गया है। पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत 18 व्यवसायों से जुड़े कारोबारियों और शिल्पकारों को एंड टू एंड मदद मिली है।
अन्नदाता के कल्याण के बारे में इसमें कहा गया है कि पीएम किसान सम्मान योजना के तहत 11.8 करोड़ किसानों को वित्तीय सहायता प्रदान की गई है। पीएम फसल बीमा योजना के तहत 4 करोड़ किसानों को फसल बीमा उपलब्ध कराई गई है। Electronic national agriculture market e NAM के तहत तेरह सौ इकसठ मंडियों को एकीकृत किया गया है। इससे तीन लाख करोड़ रुपए की खरीद फरोख्त के साथ 1.8 करोड़ किसानों को सेवाएं उपलब्ध हुई हैं। इस बजट में नारी शक्ति पर जोर दिया गया है। 30 करोड़ मुद्रा योजना ऋण महिला उद्यमियों को दिए गए हैं। उच्च शिक्षा में महिलाओं का नामांकन 28% तक बढ़ा है। स्टेम पाठ्यक्रमों में छात्राओं एवं महिलाओं का 43% नामांकन जो दुनिया में सबसे अधिक है। पीएम आवास योजना के तहत 70% मकान ग्रामीण महिलाओं को दिए गए हैं। आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य सेवा सुरक्षा में सभी आशा कार्यकर्ताओं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को भी शामिल किया गया है। कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण की बात करें तो प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना से 38 लाख किसान लाभान्वित हुए हैं और रोजगार के 10 लाख अवसरों को सृजन हुआ है। प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यम के औपचारिकीकरण योजना से 2.4 लाख स्वयं सहायता समूहों और 60,000 लोगों को ऋण सुविधा प्राप्त करने में मदद मिली है। आर्थिक उन्नति, रोजगार और विकास को बढ़ावा देने के लिए अनुसंधान एवं नवाचार हेतु 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण के साथ 1 लाख करोड़ रुपए का कोष स्थापित किया जाएगा। इस कोष से दीर्घकालिक वित्त पोषण और पुनः वित्त पोषण कम या शून्य ब्याज दरों पर उपलब्ध कराई जाएगी। रक्षा उद्देश्यों के लिए डीप टेक प्रौद्योगिकी को मजबूती देने और आत्मनिर्भरता में तेजी लाने के लिए एक नई योजना शुरू की जाएगी। बुनियादी ढांचे की अगर बात करें तो बुनियादी ढांचे के विकास और रोजगार सृजन के लिए पूंजीगत व्यय के परिव्यय को 11.1% से बढ़ाकर ग्यारह लाख ग्यारह हजार ग्यारह सौ एक करोड़ रुपए किया गया है। यह सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी का 3.4% है। रेलवे की अगर बात करें तो लॉजिस्टिक्स कुशलता को बेहतर करने और लागत घटाने के लिए पीएम गतिशक्ति के तहत तीन प्रमुख आर्थिक रेल गलियारे कार्यक्रमों की पहचान की गई है। इसमें पहला है ऊर्जा, खनिज एवं सीमेंट गलियारा, दूसरा है पत्तन संपर्कता गलियारा और तीसरा है अधिक यातायात वाले गलियारे। चालीस हजार सामान्य रेल डिब्बों को वंदे भारत मानकों के अनुरूप बदला जाएगा। विमानन क्षेत्र की अगर बात करें तो देश में हवाई अड्डों की संख्या एक सौ उनचास पर दुगनी हो गई है। 517 नए हवाई मार्ग 1.3 करोड़ यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुंचा रहे हैं। देश की विमानन कंपनियों ने 1000 से अधिक नए विमानों के लिए ऑर्डर भी दिए हुए हैं।
हरित ऊर्जा की बात करें तो वर्ष 2030 तक 100 मीट्रिक टन की कोयला गैसीकरण और तरलीकरण क्षमता स्थापित की जाएगी। परिवहन के लिए कंप्रेस्ड नेचुरल गैस यानी कि सीएनजी और घरेलू प्रयोजनों के लिए पाइप्ड नेचुरल गैस यानी कि पीएनजी में कंप्रेस्ड बायोगैस के चरणबद्ध अधिदेशात्मक मिश्रण को अनिवार्य किया जाएगा। पर्यटन क्षेत्र की बात करें तो राज्यों को प्रतिष्ठित पर्यटन केंद्रों का संपूर्ण विकास शुरू करने, उनकी वैश्विक पैमाने पर ब्रांडिंग और मार्केटिंग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। पर्यटन केंद्रों को वहां उपलब्ध सुविधाओं और सेवाओं की गुणवत्ता के आधार पर रेटिंग देने के लिए एक फ्रेमवर्क बनाया जाएगा। इस प्रकार की गतिविधियों का वित्त पोषण करने के लिए राज्यों को मैचिंग के आधार पर ब्याज मुक्त दीर्घावधि ऋण प्रदान किए जाएंगे। निवेश की अगर बात करें तो वर्ष 2014 से 2023 के दौरान एफडीआई का अंतर प्रवाह पाँच सौ छियानवे अरब डॉलर रहा है, जो वर्ष 2005 से 14 के दौरान हुए एफडीआई अंतर प्रवाह के मुकाबले दोगुना है। विकसित भारत के लिए राज्यों में भी सुधार की बात हुई है। राज्य सरकारों द्वारा विभिन्न पड़ावों से जुड़े सुधार के लिए 50 वर्ष के ब्याज मुक्त ऋण के रूप में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए के प्रावधान का प्रस्ताव है। अब हम बात करेंगे संशोधित अनुमान 2023-24 के बारे में। उधार को छोड़कर कुल प्राप्तियों का संशोधित अनुमान 27.56 लाख करोड़ रुपए है, जिसमें से कर प्राप्ति 23.24 लाख करोड़ रुपए है। कुल व्यय का संशोधित अनुमान 44.90 लाख करोड़ रुपए है। 30.3 लाख करोड़ रुपए की राजस्व प्राप्ति बजट अनुमान से अधिक रहने की उम्मीद है, जो अर्थव्यवस्था में मजबूत विकास दर और इसके औपचारीकरण को दर्शाता है। वित्त वर्ष 2023 और 24 के लिए राजकोषीय घाटे का संशोधित अनुमान 5.8% है। बजट अनुमान 2024 और 25 की अगर बात की जाए तो उधारी से इतर कुल प्राप्तियां और कुल व्यय क्रमशः 30.80 लाख करोड़ रुपए और सैंतालीस पॉइंट छियासठ लाख करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। कर प्राप्तियां 26.2 लाख करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। राज्य की पूंजीगत व्यय के लिए 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण योजना कुल 1.3 लाख करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ इस वर्ष भी जारी रखी जाएगी। वर्ष 2024 और 25 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का 5.1% रहने का अनुमान है। वर्ष 2024 और 25 के दौरान डेटेड सिक्योरिटीज के जरिए सकल एवं शुद्ध बाजार उधारी क्रमशः 14.13 लाख करोड़ रुपए और 11.75 लाख करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.